वाहिगुरुजी का कालसा वाहिगुरुजी की फते एक सिख नाजवान सरदार अर्ष दीप से जो पार्थबलों किरकट मैज खेड रहे हैं से बड़ी तांदे ही देना बड़ा मालना के दिकन सबभी उस पास सो कैच छोटे हैं खेड दे मदान दे वेच जिता हारा हुंदिया ने हुंदिया रहन दिया ने हुंदिया रहन की लेकन जो ही उस दे हथो कैच शुटे है ते पारत दे अंदर कुछ कटिया मानसिकता वाले लोगानों उसनों बहुत ही पदे टांगते डाल रोल कीता जान लगते है और टोल कीता जा रहे हैं मैं समझना है कि ये बहुत ही मांदपागी गल है पारसर कारून अजेहे गंदी मानसिक्ता वाले लोगां दे उते जड़ा है उस कंजा कसना चाहिए रहे सोशल मीडिया दे उते गड़े गंदगी गड़ी है वो फलारा इने उस प्रति गंदे लफज इस्ते माल कार रहे ने उनननों नातपाउन दी बहुत बड़ी जरूरत है पारसर कारून दी नातपावे क्योंकि एहो जी गंदी मानसिक्ता वाले लोगां ने हमेशा ही कौम और दिश्ता नुक्सान किता है और नुक्सान कर देने दूसरे मैं काका अर्षदीब सिंग्र में करना चाहांगा कि बेटा मानला के खेड़ो पुरी तंदेही देनाल खेड़ो अकाल पुर्खते पुरुसा रख की खेड़ो कौम ता अटे नाल है वाही गुरु ता अटे आटे निश्ता ना हिम्मत हारनी ना हांसला शड़ने उरी तंदेही देनाल खोक्स करके खेड़ने वाही गुरु फते जड़ी है वो जरूर बक्षेगा वाही गुरुची का खल्सा वाही गुरुची की खेड़ो